जीवन में कई तरह की दुर्गटनाए होती रहती है, कुछ से शरीर, कुछ से मन, तो कुछ से भावनाए आहत हो जाती है शहर में ऐसी ही एक धर्म और धर्मिक भावनाओ को आहत करने वाली दिल दहलाने की खबर सामने आई जिसमें धार्मिक स्थल की गरिमा को चोट पहुचाई गई और साथ ही धर्म के देवदूत माने जाने वाले धर्मग्रू के साथ गाली गलोच और मारपिट की गई यह घटना चोर खिड़की के समिप अशोक नगर सिद बुद्ध विहार की है बताय जा रहा है कि बीती रात तकरीबन दस बचे के दोरान साथ से आठ योवक बुद्ध विहार के अंदर धुम्रपान कर रहे थे जो शराब भी पिये हुए थे भनते जी ने जब उनका विरोत करना चाहा तो उन लड़कों ने भनते जी के साथ अशलील गाली कलोच के साथ मार पीट की पुलिस ने उन आवारक गर्दों को अपने शिकंजे में ले लिया है इस घटना को लेकर फूरा बौद समाच इखटा हुआ और समाच का जथभा जिलादिकारी कारेले पर पहुचा जहां उन्हें इस घटना से अउगत कर चर्चा की गई और आगे इस तरह की घटना नहो इसले जिलादिकारी से निवेदन किया गया इस सारी घटना को निचोड़ा गया तो सार शराब बंदी का निकला लोगों का कहना है कि अगर शराब बंदी सही मायने में होती तो आज उन आवारा गर्दों ने ये हरकत ना की होती और ना ही धार्मिक भावनाय आखत होती भविश्य में इस तरह के कृत ना हो इसलिए शराब बंदी पर विशेश ध्यान देने की जरूरत है वरना ये आवारा गर्दे हर धार मिक्स धरूरत बोला है यहां क्या पर चाहिक करने की जगा नहीं है यह जहां करो कि यह मत करो तो वह एक लड़का खड़ा हो गया और उसके गंदे गाली दने लागए इतने में उसके बाकी जो बहार लड़के थे ।ब लंबू लड़का कहने लगा कि तुम अ अंदर आज़ाँ इसको द दरवाजा बन करने के कोशिश कर दा लेकिन दरवाजा ठीक से बन नहीं हो रहाता तो सब लोगों ने मेरे उपर हाथ चड़ाया तो मैंने एक लड़के को दो से धक्का मारके दरवाज यह से बाहर कर लिए तो फिर सब लोग एकटा जम गया और मुझे मारते यह सब कि धर्मिक पर आकर एक धर्मगुरु को माना किसी धर्मगुरु हो या कोई बी मंदिर हो या विहर हो या मजदित हो ऐसे शराबी लोगों का अंदर आके मारपीट करना धर्मगुरु को यह अच्छे बात नहीं है और जहां तक हाँ जाए कि महारास्टा में चंद्रपुर जिला यह दारू से मुक्त किया गया है इसा डिकलर किया है लेकिन अभी भी गली-गली में लोग लारू पी यह प्राशाचन के लिए बहुत शरम की बात है इस पर गवर सिध्यान देना चाहिए आरूपी पकड़ा गया है और उसको समंदित करवाई की प्रोसेश चल्म है पुलिस लोग ने एक कोपरेशन के लिए में थैंके को ने चाहिदा कि पास मिनट के अंदर पुलिस लोग ने जो अच्छे करवाई की और जो में जो आरूपी था उसको पकड़ के लाया मैं उसको ठीक से चानता हूँ और वो भी सही सही जो बयान दे रहा है अभी वो उसक के मादम से पकड़ा जाने वाले हैं जिननों जैसा गुना किया उस गुने से जो भी कुछ कलम हो उसके अनुसार उनको करवाई होने चाहिए क्योंकि और यह जो हसा हो गया और किसी धार में इस तलपा इसा अशा नहीं होना चाहिए और शरब पीने वालों को थुड़ा सा दर्शत भी हो जाएगा इस गटना से अरिवाई हुई उसको 10-12 लोग ने अंदर ही मारते थी मगर वो बहार नीकल गया इस वाजिशे पच गया नहीं तो मरने लायक बनता था उसका पुरा भी नहीं रखती थी यह अवस्ता होने जा रही है ऐसा होना नहीं चाहिए लिए दक्षेता होना चाहिए कि इस देश में क्या हो रहा है इसके उपर शाषन करती जमातनी और शास्की कारेवाई करना चाहिए एक ताके ऐसा नहीं उसके उपर बोलेंगे कल जो बात हो गई है इसी बात हो नहीं हमारे लिए दुख की बात है हमारे देश के लिए दुख की ब अगर शांति का मतला ऐसा नहीं है कि आप मार खाते रहा और दूसरे ने मारो